Hello Python programmers, Welcome to my Python Station YouTube channel Friends, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप लोग पाइथन कोड के मज़़ से ScreenShot Taker बना सकते हैं तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम कोड बनाना सीखते हैं तो पाइथन कोड के मज़़ से ScreenShot Taker बनाने के लिए हम यहाँ पर दो मौडूल का यूज करेंगे पहला मौडूल है हमारा किंटर मौडूल दूसरा मौडूल हमारा पाई आटो गूई मौडूल तो सबसे पहले इन दोनों मौडूल को हम यहाँ पर इंस्टाल कर लेते हैं इंस्टाल करने के लिए हमें टर्मिल में जाना होगा और वहाँ जाकर PIP कमांड के मज़़ से दोनों module को install करना होगा तो यहाँ पर मैं पहला module को install कर लेता हूँ तो यहाँ पर लिखूंगा मैं pip install enter t-k-i-n-t-e-r इतना लिखने के बाद आपको enterprise करना है जैसे आप enterprise करेंगे यह module आपको install हो जाएगा अब इसीक साथ साथ मैं second terminal में आके जो हमारा दूसरा module है उसको भी यहाँ पर install कर लेता हूँ तो इसके लिए भी यहाँ पर same process होगा यहाँ पर लिखना होगा pip install और second module का नाम जो कि हमारा है py autogui py autogui इतना लिखने के बाद आपको enterprise करना है जैसे आप enterprise करेंगे दोनों module आपको यहाँ पर install हो जाएगा अब जैसे ही यह दोनों module install हो जाता है आपको अपने code में इन दोनों module को import कर लेना होगा तो सबसे पहले हम kinter module को import कर लेते हैं तो उसके लिए लिखना होगा from kinter import star अब इसीक साथ साथ हम kinter module में से file dialogue को भी यहाँ पर import करेंगे तो इसके लिए भी हमें यहाँ पर लिखना होगा from kinter.file dialogue file dialogue import star यह हमारा पहला module यहाँ पर import हो चुका है अब इसीक साथ साथ हम second module को import कर लेंगे second module हमारा pie autogui उसके लिए हम यहाँ पर direct लिखेंगे import pie autogui तो यहाँ पर हमने दोनों module को अपने code के अंदर import कर लिया है अब हम सबसे पहला काम करेंगे कि हम एक window बना कर तयार करेंगे तो window बनाने के लिए हम kinter module में से tk class का use करते हैं तो सबसे पहले tk class का एक object बना लेंगे तो object आप किसी भी नाम से बना सकते हैं मैं यहाँ पर root नाम से object बना लेता हूँ equal to लगाऊंगा और यहाँ पर tk class का use करूँगा इतना करने के बाद आपको last में main loop function चला देना है अब यहाँ पर मैं आपको run करके दिखाऊंगा तो हमारी window यहाँ पर बनकर अब तैयार हो जाएगी तो मैंने यहाँ पर इसको run कर दिया है तो यह देखिए हमारी यहाँ पर window बनकर यह तैयार हो गई है लेकिन अभी जो हमारे window की size है वो बहुत छोटी है तो इस window की size को हम थोड़ा बढ़ा कर लेंगे और जो हमारी window का ये background color है इसको भी हम यहाँ पर change कर लेंगे तो यहाँ पर दोनों काम जल्दी से हम कर लेते हैं अब जो भी काम करेंगे इन दोनों के बीच में है करेंगे तो सबसे पहले हम विंडो की Size को बढ़ा करते हैं तो इसके लिए जो हमारा Window को नाम है यहां पर हमने Window को नाम दिया है Root लिखेंगे Root डॉट लगाएंगे और Window की Size को छोटा बढ़ा करने के लिए मैं यहां पर Geometry Function का यूज करते हैं तो यहां पर Geometric function का use कर लिए है अब इस Geometric function के अंदर हमें दो चीज़ देनी होती है पहली होती width दोसी होती height तो दोनों को यहां पर हमें string में देनी होती है तो सबसे पहले हमें width देनी होती है width इसकी मैं देता हूँ 300 अब बीच में आपको X लगाना होगा अब यहां पर आपको height देना है जो कि है हमारा root अब square bracket के अंदर आपको string में bg लिखना होगा बीजी का मतलब background इतना लिखने के बाद बाहर आके equal to लगाना है अब string में जो भी color का background चाहते हैं वो color का नाम आप यहां पर दे सकते हैं तो मान लिजे मुझे यहां पर light blue color का background चाहिए तो मैं यहां पर लिख दूँगा light blue बस आपको इतना ही करना है इतना है इतना है से आपका background color screen का change हो जाएगा अब मैं यहां पर आपको run करके दिखा देता हूँ तो यहां पर देखिए हमारी जो window की size थोड़ी बड़ी भी हो गई है अब यहां पर मैंने width height ज्यादा दी नहीं थी उसी साबसे यहां पर इसकी size हुई है आप इसको और बड़ा करना चाहेंगे तो यहां पर width और height को थोड़ा वैल्यू जादा देदेंगे तो यह और जादा बड़ी हो जाएगी और इसीक साथ साथ जो background color है हमारे window का वो भी यहां पर देखिए change हो गया light blue में यहां पर change हो चुका है अब यहां पर सबसे पहला का हम करेंगे heading बनाएंगे तो heading बनाने के लिए हम किंटर module में से label widget का use करते हैं तो यहां पर मैं comment डाल देता हूँ heading अब heading बनाने के लिए यहां पर हम label widget का use करेंगे यहां पर label widget का use कर लेते हैं, अब इस label widget को हमें window के अंदर रखना है, तो सबसे पहले window का नाम लिखना होगा, window का नाम है हमारा root, comma लगाना होगा, अब जो heading का text रहेगा, वो आपको यहां पर देना होगा, तो उसके लिए आपको लिखना होगा text, equal to, और string में जो भी आपको heading eading का text देना पर यहां पर इस string में दे सकते हैं, तो मुझे यहां पर heading का text देना है screening shot taker, तो मैं यहां पर heading का text देना हो olur Gloria Spreund. शौट डेकर यहां पर मैंने इसकी heading दे दी है अब इसका साथ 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 इसकी मैं font दे दता हूँ heading की font देने क्या होगा जो हमारी heading है थोड़ी highlighted हो जाएगी अच्छे से दिखेगी font इसका मैं दे दता हूँ font equal to font के बहुत सारे रहा होते हैं तो यहां पर मैं impact font का यूज़ करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा impact, एक space देने के बाद आपको यहाँ पर हम size देंगे, यहाँ पर मैं इसकी size देता हूँ 13, फिर एक space देने के बाद अगर आपको bolt में दिखाना है text को, तो यहाँ पर आप bolt भी लिख सकते हैं, इस तरह, इतना करने के बाद यहाँ पर pack method का use कर लेना है, अब मैं इसको run करके आपको दिखा देता हूँ, तो हमारी window में जो heading है, वो बनकर तयार हो जाएगी, तो यह देखिए हमारी window के अंदर यह, एक heading बनकर यहाँ पर तयार हो गई, लेकिन यह थोड़ा भी अच्छी नहीं दिख रही है, यहाँ यहाँ पर देखिए, एक axis में हमारी यहाँ पर कुछ gap आ रहा है, यहाँ इधर gap आ रहा है, और यहाँ पर gap आ रहा है, तो इस gap को भनने के लिए हम इस pack method के अंदर fill देंगे, और जो हमारे heading है, इसकी background के color भी change कर देंगे, और जो यह text है, इसका भी हम यहाँ पर color change कर होगा, तो सबसे पहले हम pack method के अंदर fill देंगे, ताकि हमारे पूरे window के अंदर यह भर कर आ जाए heading, तो fill equal to, और यहाँ पर capital में आपको x लिखना है, क्योंकि x axis में आपको पूरा भरना है, तो यहाँ पर capital में x लिख दीजे, या तो एक कमा और भी कर सकते हैं, यहाँ पर capital x भी ले सकते हैं, या तो string के अंदर small x इस तरह लिख देंगे, दोनों same होगा, दोनों काम करेगा, इतना करने के बाद आपको, आप यहाँ पर background color चेंज करना है, और foreground color, foreground color मतलब text का color, तो इसके लिए यहाँ पर आ जाईए, कॉमा लिखे, सबसे पहले background color चेंज करेंगे, और string में आपको जो भी background color चाहिए, वो यहाँ पर आप background color का नाम दे सकते हैं, तो मुझे यहाँ पर purple color का background चाहिए, तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा purple, अशीक साथ साथ मैं कॉमा लगाँगा, यहाँ पर foreground लिख दूँगा, foreground shot में लिखेंगे fg, equal to लगाएंगे, और string म अंदर white लिख दिया हूँ, अब मैं इसको यहाँ पर run कर दिखाता हूँ, तो यह देखिए जो हमने pack method के अंदर यहाँ पर दिखा देता हूँ, यह pack method के अंदर हमने fill दिया था, fill equal to x axis वाला, तो यह देखिए पूरे x axis में यह हमारी heading भनकर आ गई है, यहाँ पर देखिए next line में आ जाएंगे, एक comment डाल देता हूँ, button, button के लिए हम यहाँ पर button widget का use करते हैं, इसको भी हमें window के अंदर रखना है, तो सबसे पहले window का नाम लिखेंगे root, comma लगाएंगे, अब आपको button का नाम क्या रखना है, वो भी आप यहाँ पर text equal to दे सकते हैं, तो मैं आपर text equal to, यहाँ पर string में आपको button का जो भी text देना है, string के अंदर दे सकते हैं, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, screenshot, यह मैंने button का text दे दिया है, अब यह साथ साथ में इसका background color, foreground color, font भी दे दूँगा, तो background के लिए bg लिखूँगा, equal to लगाँगा, string में हम color का नाम दे कॉमा लगाँगा, foreground मतलब texture color, foreground भी देता हूँ, fg equal to string में, foreground का color white में दे देता हूँ, और last में हम इसका font दे देते हैं, font equal to impact का use करेंगे, impact space देंगे और इसकी size देता हूँ, इसकी size में देता हूँ 15, और इसको भी मैं bolt में रख देता हूँ, इतना करनेक बाद आपको last में pack method का use करना है, dot लगाएंगे, sorry place method का, dot लगानेक बाद यहाँ पर आपको place method का use करना है, अब इस place method के अंदर आपको दो चीज़ देनी होती, x axis और y axis, सबसे पहले x देना होगा, तो x मैं इसकी दे देता हूँ 80, पहुमा लगाँगा, y equal to दे देता हूँ, इसकी 90, अब run कर करके देख लेता हूँ, मुझको button एक दम बीचो बीच है, यहाँ पर मैंने इसको run करके देख लिया है, दम बीचो बीच आगे, इसको थोड़ा अगर और उपर भी करना है, तो इसका y axis, जितना y ज्यादा देंग, उतना यह नीचे आता जाएगा, तो थोड़ा और इसको बीच में करने के लिए y थोड़ा इसका कम कर देता हूँ, y इसका 90 है, तो y इसका 80 कर देता हूँ, तो यह देखे हमारा button जो है, अब हम यहाँ पर एक दम बीचो बीच आ गया है, अब हमें लाश कम यह करना है, कि जब भी हम इस button, यहाँ पर देखे हमने button बना लिए, क्लि function काम करे, तो हमें button के अंदर command देना होता है, तो मैं इसको यहाँ पर करके दिखाता हूँ, यहाँ बटन वाली line है, यह देखे हमारी यह button वाली line है, अब इसी में last में आके हमें यहाँ पर command देना होगा, गॉमा लगाएंगे, यहाँ पर command देना होता है, command equal to, अब यहाँ नाम से कामारे यहां पर आप फंक्शन का नाम देना जिस भी नाम से आपको संक्शन बनानाmachen मुझे सब्सक्राइता उसकी उपर नाम से यहां पर हमने इसका capture नाम से function मना लिए एंटर हिट के आप function के अंदर आ गया है अब यहां पर हमने जो यहां पर पाय अटोगई मॉडूल को यहां पर import किया है इसका हम यहां पर अब यूज करेंगे सबसे पहली लाइन हमारी इसली होगी कि जब भी बटन क्लिक हो तो screen shot टेक हो जाए तो इसके लिए हम यहां पर देखिए कैसे लिखेंगे सबसे पहले जो हमारा पाय अटोगई है उसको यहां पर call करेंगे तो मैं यहां पर लिखता हूँ पाय अटोगई डौट लगाने के बाद screen shot function होता है उसको यहां पर लिखनाyond होगा तो dot लगाए सक्क्रिण श्यूर्ट के अंदर आपको रख लेना है इकवल तो लगाने कंपाद इसमें लिख दीजे वारे बल कनाब किसी भी नाम से लिख सकते हैं जैसे screenshot capture होगा वैसे ही आपको किस नाम से आपको file image को save करना है उस वह आपसे पूछेगी उसके लिए यहाँ पर variable बना रहते हैं save file नाम से save file यह हमने variable बना लिया save file नाम से अब यहाँ पर हम इसका यहाँ पर we can ask save as file name का function यहाँ पर चलाएंगे जिससे क्या होगा आप जैसे screenshot लेंगे वैसे ही आपसे पूछेगा कि किस नाम से आपको file को save करना है तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आप सेव एस फाइल नेम फंक्शन या हमारा फंक्शनButton हो गया ये लाइन कीा करेगे ये आपसे पूछेगी किस नाम से आपको फाइल को सेफ करना है यहांपर ही होगि आप हमाली लाइश्ट लाइन बची है कि突ं़ झाइए अभी इसकेบाद हमारा यह screenshot नाम से variable गनाय था क्योंकि इसी variable के अंदर आप screenshot ले रहे हैं तो इसको यहाँ पर इस variable के नाम लिखिए screenshot screenshot लिखने के बाद save function होता है तो dot save function का use करिए अब इसके अंदर आपको इस variable के नाम देना है जिस variable के अंदर आपने file name को save किया है तो यहाँ पर आपने variable का नाम दिया था save file सबसे पहले इसको लिखिए save file जो भी आप file का नाम देंगे वो इसके अंदर आ जाएगा अब आपको इसी नाम के आगए अगर add करवाना है तो इसके लिए आप यहाँ पर कर दीजे plus और यहाँ पर string में आप नाम दे दिए जो भी नाम आप लिखेंगे वो आ जाएगा और plus करके जो भी यहाँ पर देंगे वो लिख दोनों साथ में आ जाएगा तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ screenshot.png screenshot.png इससे क्या होगा यहाँ पर error बता रहा है अच्छे यहाँ पर R नहीं लिखा हूँ मैंने screenshot अब यहाँ पर third line में क्या होगा देखिए मैं फिर से बताता हूँ first line में हमारा क्या हो रहा है जैसे button click होगा वैसे screenshot capture हो जाएगा second line में क्या होगा जैसे screenshot capture होगा उसके बाद आपसे file name पूछेगा किस नाम से आपको file save करनी है third line में जो भी नाम से आप file देंगे वो नाम यहाँ पर save हो जाएगा उसके साथ यह यह भी जूड़ जाएगा screenshot.png अब मैं यहाँ पे आपको finally run करके दिखा देता हूँ, यहाँ पर हमारा code बनकर तयार हो गया है, बस इतना इपको यहाँ पर finally run करके दिखा देता हूँ यहां पर मैंने रन किया, यह देखिए successfully open हो गया, अब मैं जैसे screenshot पर click करूँगा, यहां पर screenshot यहां पर capture हो जाएगा, और तुरंती हमसे file save करने के लिए नाम पूछेगा, तो मैं देखिए इस पर click करता हूँ, तो यह screenshot ले चुका है, अब देखिए process में जा रहा है, इसके ब हमने second line दी थी, कि आग save file name के लिए, तो उसके लिए यहां पर आ गया, file name आपको यहां पर देना है, तो माल लेजे मुझे यहां पर file name देता हूँ, कुछ भी आपको file का नाम देना वो आप यहां पर दे सकते हैं, तो मैं आपर ऐसे कुछ भी डाल देता हूँ, इस तरह कु देता हूँ, यह देखे हमने यहां पर दिया था, sse करके दिया था, उसके आगे यहां पर screenshot.png नाम से यहां पर file save हो गई, आप मैं इसको open करके आपको दिखा देता हूँ, यह देखे हमने screenshot लिया था, उसका यहां पर file save हो गई है, यहां पर screenshot successfully capture हो चुका है, तो बस आज क वीडियो में इतना ही, उम्मीद आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और अगर आपको इस वीडियो से कुछ related question पूछना है तो मैं यहाँ पर description में telegram ID दे दूँगा वहाँ पर आप जाकर join कर लिजेगा और मुझसे question पूछ सकते हैं उम्मीद आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर आप channel पर नहीं तो please channel को जरू subscribe परिएगा क्योंकि मैं इसी तरह interesting python related videos लाता रहूँगा till then goodbye मिलते हैं अगली वीडियो में thank you